हेलो एव्रीवन गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टो मैं चैनल प्रतिवारावत फैमिली व्लॉग्स तो कैसे आप सब वह आप सब अच्छे ही होंगे तो चली आज की व्लॉग की शिरुवात करते हैं इस समय तो मतलब ना आजकर में बहुत ज्यादा बिजी हो वही थी शानू का सोमवार है और व्रत है पूजा है तो बस फ्रेंड्स हम लोग जल्दी से सुबह सुबह उठे फटा फट से सारा काम किया शानू तो स्कूल गई है मन्डे है और उसका तो स्कूल है अब तो वह फर्स्ट में आ गई है ना तो उसकी पढ़ाई और बहुत ज्यादा टफ हो स्कूल तो जाना ही है तो बस ऐसा है कि अब तो रेगुलर स्कूल जाना ही होता है कहती है ममा रोज ही जाना है कब होगी मेरी चुटी तो बस वही था बस अब हम लोग नहाद हो गए थे फटा फट से और उसके बाद मैं मंदिर वगेरा होकर आई हूं और बड़ा अच्छा लगता है ना वरत वाले दील वरत है ऊपर से सावन चल रहे है तो इतना अच्छा लगता है का पूजय करना और मंदिर में पूरी भीड होती है सारे लोग होते है पूजय करने होते हैं बता सबको देखके क glorious यह इंजिए चकट तो अब अच्छा लगता है तो बस वही आई दूसरा बहारा मौसम आज आपको मवसम कंगेरह अबादिश दूस्त Thank you तो आगे अभी शानु जब स्कूल से आएगी तब उसका देखूंगी फिलाल अभी मैं जाओंगे अपने लिए चाय बनाने के लिए फिर चाय प्यूंगी फिर थोड़ा सा अराम मिलेगा और फ्रेंट्स गर्मी का तो आपको पता ही है बुरा हाल है गर्मी से तो मतलब आला आलस हो जाता है बहुत ज्यादा इतना आलस आज़ाता है गर्मी से इतना पसीना आप कीचन में जरब चले जाओ पूरे गीले ओके आऊगे बाहर दुबार कितनी बार नहीं हो और से ना तब आ तो आप और आप एसी में बैठते और बस यहीं चलता रहता है और आपको खट मुझे कमेंड में बताना आप लोगों का मेरा इंगलेंड का व्लॉग कैसा लगा जितना मैंने बनाया क्योंकि जैसे जैसे मैं जहां गई गूमने मैंने सारा दिखाया और हम लोगों ने क्या-क्या पूरा एंजॉई किया अभी मैं पूरा एक व्लॉग बनाऊंगी जिसमें मैं पूरा बताउंगी कैसे कितना क्या किया था कितनी टिक्केट है कैसा था कहां से कहां । डोग में आपको पूरा आरतनली से बना कर दूगी। उसमें पने अच्छे से सारी चीज़ बताउंगी। क्योंकि मुझे हम का मिला था जाता है तो इस व्लॉग हार टाइम नहीं बन पाता लेकिन मैं बनावगी पूरी पूरा व्लॉग जो इंग्लें इयलैं वाला विलॉग वलॉग है तो वो मुझे आगे भी अच्छे से और उपर तक पहुचाएंगे तो जल्दी जल्दी जैसे जैसे बढ़ते चले जाएंगे सब्सक्राइबर लेकिन जिनको मेरी वीडियो पसंद आए अच्छी लगे तो वो प्लीज मेरे व्लॉग को पसंद कर रहे हैं तो वो लाइक करें करें सब्सक्राइब करें पर भी मेरे अच्छे व्यूंत इंड आप लोगों को अच्छे नहीं लगे मुझे ऐसा लगा कि क्ऊंकि कम आए है तो मुझे ऐसा लगताए क्योंकि तो ऊत्राहJackand के लिए ही वो बनाती हूं इतना अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज उन्हें लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको लगता है कि मुझे कुछ और नया लेकर आना है और कुछ और डिफरेंट आप लोगों को कुछ अगर आपको उत्राखंट साइड में कुछ देना तो आप मुझे वो भी कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं जो भी आपका जैसा दिल कर रहा है तो आप करा करो बताया करो लेकिन शेयर किया करो लाइक करा करो कमेंट किया करो और प्लीज जाज़-जाद अपने ऐसाओ लगकी पंतराखंट साइड तो आपने ख़ता खूलक पहल ना फो जाएँग तो इसमयना आपो बताया है है n you स्टेशन साइड या आपको पता ही है कि पहाड साइड ना चलाना थोड़ा सा कार वगेरा ये भी समना रिस्की होता है और फिर इसलिए न हम सुछते थोड़ा मौसम ठेक हो लेकिन मैं अभी अक्टूबर नवेंबर साइड चुटिया आएंगी तब मैं जाओंगी क्या पता म मज़ा है तो चलिए फिर मिलते हूं अभी थोड़ी देर में आपसे तो फ्रेंड बस आज सुबह से मौसम हो रखा है इतना सुहाना इतनी ठेडी ठेडी हवाय चल रही है ना मतलब शानू को जब मैंने सुबह साथ बजे साथ बजे त्यार किया स्कूल के लिए तो मतलब त कपड़ों तो बस ना सूखने का नाम लेते हैं और ऐसे ही रहता है तो यह देखो फ्रेंड्स मौसम कितना मतलब ऐसा हो रहा है बिल्कुल बारिश वाला हमारे कपड़े वगरा सारे सूख रहे हैं बाहर यहां पे अभी साथ वर में उपर घर में काम चल रहा है तो बस उनी एक आँ पीडिये तो चलिए फ्रेंड्स अब चाए पीटे हैं गर्मा गरम क्योंकि न मैंने नाया था तो उसके बाद नाश्टा कर लिया तर नश्टा कने के बाद चाय पीती हूं हां हम हर्याली तीछ का तो मैं वरत नहीं रखती मैं सावन के रखती हूं तो बस यह लेकि तो चलिए आप लोग भी मेरे साथ थोड़ा चाय का आनन्द लीजिए और आप लोग भी मुझे कमेंट में बताना आज कौन-कौन हरियाली तीज में वरत रखता है कौन-कौन कैसे-कैसे हरियाली तीज मनाता है क्योंकि हम लोग तो बस पूजा वगारा अच्छे से करते हैं जाघो और इसके बाद बस यही रहता है सावन में रखते हैं सावन के परत रखते हैं हम भोले बाबा के बाकी तो तो यही है और सावन चल रहे हैं तो अच्छा दो लगतता है लेकिन कर्मी दो है/. थचा-पैले करने देखिए कि तेज बारी शिरू हो गई उपारिश देखिए सुबहे से मुशन इतना वैसा हो रहा था थंडए थंडडए थंडड़ा वाला हवा वाला अब बारिश होगी है और मेरी भार के अब नदेड़ बजे कट आई होगी है तो यह देखिये शामी तो भी स्कूली चे भी नहीं आई वारिष च्ट माई अ आज तो पूरे दिन भर अभी नहीं हो रही है दीन में उसके साथ कामों में लग जाते हैं इसमना वानवा खाती है उसको इतनी दीज नीज भी होती है तो से क्निन में वह जादा आपके हैं मतापर सेवन टू फर्टी ञती है घर पर तो बड़ा ही बहुत ज़्यादा थख जाती है तो बस वही होता है फिर उसको फटा-फट से सुनाना होता है क्योंकि आजकल न उसकी स्विमिंग क्लासेस स्टार्ट करा रखी है तो मैंने सोचा जब तक अभी विंटर आते हैं उससे पहले इसका बड़ा ही टाइम से म कर लेती है तो दुना अपना स्विमिंग क्लास करके आएगी तो न अच्छा से क्योंकि अभी इसका मन ए बहुत तो कर लेती है तो बस वह गई अभी अपने पापा के साथ सुनाना करने कि दिभी मंब में जा रही हूँ तब तर मैंने अपनी बनाई एचाए और मैं को मैं चोड़ने जाती हुँ तो हम लोग वॉकी कर लेते हैं बस ऐसे ही रह जाता है पूरा दिन और हाँ मैंना वह भी दिखाऊंगी अभी आपको शानु से तो मैंने बात नहीं कराई शानु का टीट यह ना नीचे वाला दाथ वह भी टूट किया है पहला फस डाथ तो बड इसको टाइम लगे होगो ममा टूट फेरी तो मैजिक से ले आती है तो बस फिर किया थी ममा कब लाएगी क्या लाएगी मैंने का बेटा कुछ भी लाएगी आपके लिए ना सरप्राइज लाएगी आपको सुबए तो फिर मैंने का तो उसके लिए कुछ न कुछ गिफ्ट तो रखके ना उसने देखा मॉर्णिंग में तती खुश हुई कि ममा टूट फेरी मेरे लिए यह फ्ले कर आई है तो बस वही देखकर खुश हो जाते बच्चों को तो ना चोटी-चोटी चीज़ों का क्रेज रहता है अच्छा ये ऐसे फिर मैंने का जो इसको ना गंबले तो ये देखो शानू मैडम सोके उड़ चुकी है दिन में आती है ना स्कूल से इचना थक जाती है फिर पस ममा जल्दी से खाना देख उल्टे काम ममा खाना किला दो फिर मुझे शुला दो हना शानू अच्छा सबको अपना दिखातो दो आपको कौन सा टीथ चुआ ले ग और कम लाएगा फिर चुआ संडे को संडे को लाएगा क्यों ने बोला आपको क्या बोला चुए ने आपको कप का संडे को दूंगा टीथ हैं कैसा इतलेट और कौन-कौन से शानू के अभी शानू किते ही असकी है ने टैं अच्छा पिटा ही कर दो कि तो अभी तो शानू के टीथ टूटने शुरू हो चुके हैं और यह देखिए अभी इसका यह वाला फिर टीथ के यह वाले इसके पीछे से आने लग गया तो यह तो यह देखिए अभी शानू के ना यह साथ में यह वाला टीथ भी और यह टीथ भी अब हिलने लग गया है भी ऊस तूठने भाला है, थोड़ा थोड़ा बस रहे गया, लेकिन कहानी ममध दढ दो रहा है, तो मैंने कहल कोई बात नहीं, और बाकी शानू की स्विमिंग क्लास कैसी चल रही है तल शानू ने चानू ने क्या क्या सीख लिया बता दो स्विमिंग क्लास में, पहले तो पर मतलब वाटर से तो इसको बहुत प्यार है पानी में तो जाने के लिए हमेशा तैयार रहती है हना लेकि बस यह था कि थोड़ा सा है तो वह कैसे लाती है नहीं वह कैसे ला जाती है फटा-फट शेगिफ टूथ फेरी जब हम सो गते हैं तो वह बताओ तो फटे को तो अपने मैजिक से बहुत बढ़ा कशिए तो अच्छा वो फैर ऑप्र डिफ्ट कब देती ऐं में दिन में देती हैं तो ऑप सब को बाइबाय कर दो बाइबाय और बाइबाय अथे यह यह देखो इसकी चतानिया ना इतनी रहती हैं यह पूरा बैड ऐसी कर देती है यह देखो यह से टुपकी होती है हम यह देखो यह स्वीमिंग और यह स्की यह स्वीमिंग हो रही है नॉटी गल कैसे चलते हैं अच्छा तो आप शानू फ्रॉग की तरह तो नहीं चलती वाटर में